Good morning dear students, I am sanjesh kirar और आज मैं आपको पढ़ाने जा रहा हूँ क्लास सिक्स का chapter third, A Boy Judge. Name क्या है? A Boy Judge. Once upon a time three thieves who had stolen a pot, pot of gold in a distant town were returning to their village. एक समय की बात है कि तीन चोर एक सोने का पॉट, पॉट मतलब होता है घड़ा, सोने का घड़ा चुराने के बाद कहाँ से, अब टाउन से, कस्बे से गांव की ओर रिटर्न हो रहे थे, वापस हो रहे थे। They were passing through a small town. वो कहाँ से गुजर रहे थे? एक छोटे से कस्बे के पास से। When it grew dark, तब क्या हो गया, थोड़ा अंधेरा हो गया। Their village was a long way off. उनका गांव बहुत दूर था। They their chief said to the others, उनमें से जो चीफ प्रमुख था तीन चोरों में से, उन्होंने दूसरों से कहा, I don't know whether we can reach our village safely with all this gold. उसने कहा कि मुझे नहीं लगता कि हम सभी लोग इस गोल्ड के साथ में अपने विलेज सेफ्टी से पहुंच सकें। Let's stay for the night in some house here in the town. उसने कहा कि एक काम करते हैं कि यहीं कस्बे में किसी सेफ हाउस में हम लोग क्या करते हैं, नाइट गुजारते हैं, रात्रि विश्राम करते हैं। His friends also thought that this was the best thing to do. उनके दोस्तों ने भी सोचा कि ये अच्छी बात है। They went in search of a lodging for the night and at last found an old woman. और होता क्या है, और वो लॉज की सर्च में नाइट में उन्हें क्या हुआ, एक ओल्ड वुमन मिली, ठीक है। Who agree to let them stay in hut. और वो तैयार हो गई किस चीज़ के लिए, कि उन्हें उनके हर्ट मतलब झोपड़ी में रुकने के लिए वो तैयार हो गई। Now none of the thieves would trust any of his companions with the pot of gold. और उन्हें आपस में एक दूसरे पर किसी पर भी भरोसा नहीं था तीनों चोरों को। So they decided to give it to the old woman to keep. तो उन्होंने डिसाइड किया, निर्णय लिया कि अपन एक काम करते हैं कि ये पॉट जो है वो ओल्ड वुमन को दे देना चाहिए। They carefully sealed the mouth of the pot with clay and took it to the old woman and said. उन्होंने क्या किया, जो पॉट था उसका मुंह कवर किया क्ले से, मिट्टी से, और उसको पैक कर दिया। और उसने, उन्होंने क्या किया, उस वुमन को दिया और कहा Please keep this with you till we ask for it. और उसने कहा ये अपने पास रखिए जब तक कि हम इसको आपसे नहीं मांगते। Don't give it to anyone till all three of us ask for it together. और उन्होंने कहा कि don't give it to anyone, किसी को मत देना आप जब तक कि हम तीनों साथ में इसको, इसे मांगने के लिए तीनों साथ में। The old woman agreed, जो बुजुर्ग महिला थी वो तैयार हो गई। She asked the man, she asked the man whether they would take it back the next morning. Their chief replied, उसने कहा कि हम नेक्स्ट मॉर्निंग में आपसे ये ले लेंगे। यस we will, हाँ ले लेंगे, but be sure to keep it in a very very safe place. और उन्होंने कहा तीनों चोरों ने कि आप इन्हें बहुत सेफ प्लेस पर रखना। The three man cooked their own dinner, तीन जो चोर थे उन्होंने अपना खुद का डिनर बना-, बनाया। आफ्टर ईटिंग it, उसे खाने के बाद, they sat under a tree talking together. वो क्या होगा, एक पेड़ के नीचे बैठकर आपस में बातें करने लगे। The youngest of them, उनमें से जो सबसे छोटा था, who was a clever man, बहुत वो चालाक व्यक्ति था, क्लेवर मीन्स चालाक होता है, wanted to get the pot of gold for himself. वो क्या चाहता था कि वो स्वयं के लिए उसको अकेले घड़ा, सोने का घड़ा मिल जाए। He was trying to think of a plan, वो एक प्लान, योजना बनाने की सोच, सोच रहा था, कोशिश कर रहा था कि कोई ऐसी योजना बनाए कि उसको अकेला ही वो सोने का घड़ा मिल जाए। Just then a woman came selling curd and the young thief said, उसी समय का क्या हुई, एक वुमन, क्या कर्ड मीन्स होता है दही, दही बेचने के लिए आई वहाँ से। तो उसने कहा, छोटे यंग थीफ ने कहा, look here comes a woman selling curds, देखिए एक महिला कर्ड बेच रही है, लेट्स बाय सम, थोड़ा सा खरीदते हैं। The chief said, chief ने कहा ऑल राइट, ठीक है, we will buy some, कुछ खरीदेंगे हम थोड़ा। Go and get the pot from the old woman, ठीक है। अब उनकी आपस में बात हुई थी जब तीनों साथ में जाएँगे तो ही पॉट को लेना है, लेकिन उसने क्या किया चीफ, चीफ ने कि आप जाओ ले आओ। This was just the opportunity the young man wanted, ये बहुत अच्छी अपॉर्चुनिटी थी, अवसर था यंग मैन के लिए जो वो चाहता था। He went to the old woman and said let's have the pot we gave you to keep. उसने कहा, वो वुमन के पास गया, उस महिला, बुजुर्ग महिला के पास गया और उससे कहा कि मुझे आप हमारा घड़ा वापस कर दीजिए जो हमने आपको रखने के लिए दिया था।
The woman said, woman ने कहा, your chief has asked me not to give the pot till all of you ask for it together. उसने वो बुजुर्ग महिला ने कहा कि आपके चीफ ने मुझसे कहा था कि जब तक मुझे घड़ा तब तक रिटर्न नहीं करना है जब तक कि आप तीनों साथ में मुझसे घड़ा ना मांगे। The young man said, young man ने कहा, but one chief himself has sent me to get the pot. उसने कहा चीफ ने स्वयं ही मुझे यहाँ पर पॉट लेने के लिए भेजा है। The old woman was too busy to go out. जो बुजुर्ग महिला थी वो बाहर जाने के में, में थोड़ा सा बिजी थी बाहर जाने के लिए। एंड आस्क्ड द चीफ, और चीफ से पूछा। शी शाउटेड फ्रॉम इनसाइड, कुल, कुल मिला के उसने घर में से ही आवाज़ लगाकर पूछा। She shouted from inside the house to ask whether she should give the pot to young man. उसने अंदर से ही आवाज़ लगाकर पूछा कि उसको वो घड़ा यंग मैन को दे देना चाहिए या नहीं। The chief did not understand that she was talking about the pot of gold. Chief को समझ में नहीं आया कि वो किसके घड़े के बारे में बात कर रही है। गिव it to him, उसने कह दिया हाँ उसे दे दीजिए। He shouted back to her, he shouted back to her, उसने उससे कहा। So the old woman gave the pot of gold to the young man. तो उस बूढ़ी महिला ने वो यंग मैन को क्या सोने का घड़ा दे दिया। And he quietly left the, the place with it, और वो चुपचाप वहाँ से निकल गया। The chief waited for some time, chief ने थोड़े समय इंतजार किया। एंड then went inside, और वह अंदर गया। He soon found out everything, उसने फिर उसे सब चीज़ों का पता चला। He accused the woman of being careless and asked her to pay him for the lost gold. उसने उसको आरोप लगाया कि आप बहुत केयरलेस हैं, ठीक है, और उसने कहा कि मुझे मेरा घड़ा जो खो गया है सोने का वो मुझे वापस चाहिए। The old woman was taken aback, she hadn't known that there was gold in the sealed pot. और उसे पता नहीं था कि उसमें जो सील्ड पैक्ड सील्ड पॉट था उसमें गोल्ड था। She did not know, उसे कुछ पता नहीं था। What to do, क्या करें। She fell on her knees and begged the thief to forgive her. वो अपने घुटनों पर घुटनों पर झुकने के बाद उससे जो चीफ था उससे माफ़ी मांगने लगी, ठीक है, और कहने लगी मुझे माफ़ कर दीजिए।
माफ़ी की भीख मांगने लगी। But the chief would not leave her, लेकिन चीफ ने उसे नहीं छोड़ा। In despair she approached the king, ठीक है, in despair she approached the king, वह फिर क्या हुआ, वह महिला अब कहाँ किंग के राजा के पास पहुँची। Told him the whole story and begged him to save her, और उसने सारी स्टोरी जो पूरी स्टोरी थी वो राजा को सुनाई और उससे उसकी रक्षा करने की गुहार लगाई। The king sent for a boy called Ramanna, ठीक है, जो राजा था उसने एक लड़की को भेजा, बुलाया जिसका नाम था Ramanna. Ramanna was very intelligent and often helped the king in giving his judgments. Ramanna जो था वो बहुत इंटेलिजेंट था और अक्सर राजा के न्याय जजमेंट्स में, न्याय करने में क्या है उसकी मदद किया करता था। The old woman narrated the whole story to the boy. पूरी जो स्टोरी थी ओल्ड वुमन ने बच्चे को सुनाई उसके लिए, बॉय को। Ramanna asked the king to send for the chief of the thieves. Ramanna asked the king, Ramanna ने किंग से पूछा to send for the chief of the thieves, किसको बुला लीजिए आप, मेन जो चीफ था उसको बुला लीजिए। When he came, जब वह आया, रामन्ना इन्फॉर्म्ड हिम, रामन्ना ने उसको सूचित किया that he was going to try the case. तो उसने कहा कि मैं केस को ट्राई करूँगा, मैं हैंडल करूँगा। He then fixed the day for the trial. उसने फिर क्या किया, ट्रायल के लिए एक दिन फिक्स कर लिया। One day of the trial everyone waited eagerly to see how the boy would decide the case. एक दिन फिर क्या होता है, ट्रायल के लिए सब लोग इंतज़ार कर रहे थे, ठीक है, और वो बहुत उत्सुक थे जानने के लिए कि लड़का इस केस को कैसे डिसाइड करेगा, कैसे क्लियर करेगा। When Ramanna came into the court room, जब रामन्ना कोर्ट रूम में आया, he found that it was packed with people, और उसने पाया कि वो बिल्कुल पूरा हॉल जो है वो लोगों से भरा हुआ है। The thieves were asked to tell their story first, तो और जो चोरों से क्या है स्टोरी पूछी उसने। They accused the old woman of carelessness, और उन्होंने बताया, उन्होंने आरोप लगाया कि जो वुमन है वो बहुत लापरवाह है, उसकी लापरवाही के बारे में उस, उन्होंने कहा। I am sorry said the old woman with tears in her eyes, और जो बूढ़ी महिला थी उसको आंखों में आंसू आ रहे थे और उस वो कह रही थी मुझे माफ़ कर दीजिए, प्लीज़ फॉरगिव मी, मुझे माफ़ कर दीजिए, I am a poor woman, मैं एक गरीब महिला हूँ।
Ramanna turned to the thieves and said, Ramanna चोरों की तरफ मुड़ा और कहा, Did you tell the woman to give back the pot only to all these of you together? The chief said, yes we did, we told her not to give it to otherwise. उसने कहा कि आपने, किसने, रामन्ना ने कहा कि आपने कहा था कि इस महिला को कि जब तक कि हम तीनों इकट्ठा ना हो आपको ये पॉट रिटर्न हमें नहीं करना है, किसी एक को नहीं देना है, ठीक है। तो चीफ ने कहा, उनके चोरों ने, हाँ बिल्कुल हमने ऐसा ही कहा था। In the case said Ramanna, Ramanna ने कहा, bring your other friend and all three of you ask for the pot together. और उसने कहा एक काम करो, आप तीनों अपने, आप तीनों साथी थे और तीनों को बुलाओ, इसके बाद then the old woman will give it to back to you. और उसने कहा कि इसके बाद आप उनसे साथ में मांगो, फिर जो बूढ़ी महिला है वो आपको गोल्ड का जो पॉट था वो रिटर्न कर देगी। The two thieves did not know what to do. अब क्या था, एक चोर तो चला ही गया, तो तीनों साथ में आकर उससे कैसे मांग सकते हैं, तो ये पॉसिबल ही नहीं है। तो जो दोनों चोर, दो चोर बचे थे, थे उनको कुछ समझ में नहीं आ रहा था कि क्या करें, what to do. They did not know where to find the other thief. उन्हें पता नहीं था कि कहाँ से दूसरे चोर को पकड़ें। So they gave up the case. इस प्रकार से उन्होंने केस को छोड़ दिया। The woman was very happy. महिला बहुत खुश हुई। The people in the court room went away praising the wisdom of Ramanna. इस प्रकार से जो कोर्ट रूम में जो लोग बैठे थे वो रामन्ना जो लड़का था उसकी तारीफ़ करते हुए, उसकी बुद्धिमानी की तारीफ़ करते हुए निकल गया। ये पूरी स्टोरी है A Boy Judge. ठीक है, आपको समझ में आ गया होगा कैसे उसने बुद्धिमानी से केस को सॉल्व किया। ठीक है my dear students, all the best and see you in the next video. Thank you very much.